हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है फिर से आपका मेरे इस चैनल में। तो फिर से वही थोड़ा सा डिले हो जाता है एडिटिंग वगैरह करने में। तो अभी मेरे बेटे की मतलब तबीयत वगैरह बिल्कुल ठीक नहीं है, उसके कान में दर्द रह रहा है। वैसे तो ड्रॉप में दे डाल रही हूँ, लेकिन फिर से जो है दर्द वापस आ जाता है। पता नहीं क्या ठंड वंड लग गई है। एक डेढ़ दिन हो चुका है ऑलरेडी, यानी कि दो दिन होने को आया है। और उसको फीवर भी रहता है हंड्रेड टू हंड्रेड थ्री ऐसे, और बीच में फिर फीवर डाउन भी हो जाता है, सारा दिन रहता नहीं है। फिर शाम के बाद से हंड्रेड हाँ ऐसे करके चलता ही रहता है उसका। तो I think कि डॉक्टर दिखाना पड़ेगा और कुछ एंटीबायोटिक भी डॉक्टर अगर सजेस्ट करे तो वो भी दिलवा देंगे। तो उसी में मतलब उसको टाइम देना है, इसी वजह से एडिटिंग का मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था इधर। तो ये जो बन रही है अभी ना, बेटे के लिए मैं मैगी वगैरह बना रही हूँ। तो इस टाइम में तो उसकी तबीयत वगैरह बिल्कुल ठीक ही जा रही थी, लेकिन आज ये जो ब्लॉग आप देख रहे हो ये तो दो दिन पहले का है। तो उसकी तबीयत वगैरह उस दिन ख़राब नहीं हुई थी, मतलब आज आज है फ्राइडे, तो थर्सडे से ख़राब होनी शुरू हुई उसकी तबीयत, मतलब थर्सडे तीन चार बजे के बाद से। तो इसी वजह से थोड़ा सा लेट हो गया था एडिटिंग में मुझे। और होता है ना, बच्चों की जब तबीयत ख़राब हो तो कोई काम में मन भी नहीं लगता है, तो ऐसा ही कुछ हो रहा है। तो ये जो आप देख रहे हो ना, मैगी मैं अपने बेटे के लिए बना रही थी। तो उसको मैंने पूछ लिया था तुम क्या खाओगे, तो उसने बोला मुझे मैगी ही खाना है। तो रोटियां वगैरह ना कल रात की चार पाँच बज गई थी, तो मैं और मेरे हस्बैंड वो खा लेंगे, तो उसी को मैं थोड़ा सा गर्म कर रही थी ऑयल के साथ। ये ऐसे खाने में अच्छी लगती है, और थोड़ा सा ऑयल लगा के ना बड़ा अच्छा लगता है। और सब्जियां भी थी ही, तो मुझे बनानी नहीं पड़ेंगी, सुबह का हो जाएगा। बस बेटे के लिए थोड़ा सा प्याज और कैप्सिकम डालकर मैं मैगी जो है बना लूँगी झटपट से। और इधर दूध भी मैंने चढ़ा दिया है, तब तक दूध बॉयल भी हो रहा है। तो आजकल ना वेदर इतना ख़राब हो रहा है, मैं क्या बताऊँ ना, मतलब पाँच मिनट का धूप, फिर से बारिश, फिर बारिश नहीं तो धूप गायब, फिर सुहाना सा मौसम। मतलब एक ही आधे घंटे में ना तीन चार तरह के वेदर देख पा रहे हैं आधे घंटे के अंदर। तो शरीर ऐसे एडजस्ट नहीं कर पा रहा है। वो तो फिर फ़िलहाल बच्चा है, कहाँ से उसको हवा ववा लग गई, शायद बारिश की हवा के कारण ऐसा कुछ हो रहा है। तो दवा ववा तो दे रहे हैं, मतलब घर में हमेशा फीवर की मेडिसिन तो रखती हूँ मैं, तो वही दे रही हूँ। लेकिन वही है, दो दिन तो हो ही चुके हैं और मुझे लग रहा है कि मैं एक बार डॉक्टर दिखा ही लूँ। कुछ दिन पहले ही उसको डॉक्टर दिखा के लाए थे, उस वक्त उसको सर्दी खांसी बहुत ज़्यादा ही लग गई थी, फीवर नहीं था उस टाइम में। लेकिन अभी देख रही हूँ उसके कान में दर्द और ये फीवर, मुझे लग रहा है कान का ही कुछ होगा उसका, तो एंटीबायोटिक से शायद ठीक हो जाए।
तो देखते हैं आगे क्या होता है। और हाँ, तो ये ब्रेकफास्ट बन रही है। ब्रेकफास्ट क्या बोलूँ, सिर्फ मैगी बन रही है। रोटियाँ तो मैंने जस्ट सेक ली है और कुछ नहीं किया है। तो ज़्यादा कुछ और सिंपल सा ही खाना बनाऊंगी। वैसे भी बेटे को खाने में भी दिक्कत हो रही है, खा भी नहीं पा रहा है उसको, वो अंदर से उसकी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो उसको जो अच्छा लग रहा है अभी वही मैं बना के दे रही हूँ। हाँ, अनहेल्दी है, लेकिन क्या कर सकते हैं, बिना कुछ खाए पिए रहेगा उससे अच्छा है कुछ तो वो खाए जो उसको पसंद है। तो इसीलिए थोड़ा सा हेल्दी बनाने के लिए इसमें मैंने कैप्सिकम को डाल दिया है ताकि कुछ तो वेजिटेबल उसके अंदर जाए। लेकिन मुझे पता है वो चुन चुन के निकाल के फेंक देगा इसमें से भी। तो बहुत ही दिक्कत हो जाती है ना बच्चों को ऐसे खिलाने पिलाने में। हम बड़े लोग तो मतलब फिर भी चलो ठीक है, तबीयत अच्छी करनी है, खाना पड़ेगा। तो बच्चों के मामले में ना ऐसा हम लोग नहीं कर सकते हैं, सख्ती भी नहीं दिखा सकते, वो भी जब इतनी तबीयत ख़राब हो ना तो और भी ज़्यादा नहीं। तो वैसे तो मैं उसको बीच बीच में अलग अलग तरीके की, मतलब कभी उपमा, कभी पैनकेक वगैरह बना के डाल दे दिया, लेकिन अभी वो भी नहीं बना पा रही हूँ। लेकिन पैनकेक में दही वगैरह बना के डाल के बनाती हूँ अक्सर। तो अभी दही तो अवॉइड कर रही हूँ, इसलिए उसको वो सब चीज़ें भी नहीं दे पा रही हूँ मैं अभी। और वो पसंद भी नहीं कर रहा है अभी, उसको कुछ अच्छा भी नहीं लग रहा है शायद टेस्ट वगैरह, तो इसीलिए मैगी ही बना दी हूँ। हाँ, रोज़ मैगी नहीं देती हूँ उसको, कभी रोटी, वो भिंडी भाजी तो पसंद करता है तो भिंडी भाजी भी मैं उसको बना के रख देती हूँ अलग से, ताकि कभी अगर भूख भी लगे तो थोड़ा बहुत वो वहाँ से भी खा लेगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग मेरा ये व्लॉग कहाँ से देख रहे हो ज़रूर से कमेंट करके मुझे बताइएगा, तो मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगेगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो के कंटेंट आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो देखिए, सब्जियां मेरी पक चुकी हैं ना, और जो मसाला था मैगी का वो भी अच्छे से मैंने पका लिया है। और बस दो मिनट में अब बन के तैयार हो जाएगी। मैगी को मैंने डाल दिया है, देख सकते हो आप। थोड़ी सी क्वांटिटी में ज़्यादा हो गई थी, दो चार स्पून, तो वो शेयर करके हम लोग खा लेंगे। और ये देखिए, मुझे भी आज मैगी खाने का ही मन हो रहा था, लेकिन रात की बची हुई रोटियां भी थी ना, तो उसको भी फिनिश करना था, इसलिए थोड़ा सा ही मैंने बनाया है और ज़्यादा नहीं बनाया है। बस दो चार स्पून जो एक्स्ट्रा होगा वो हम लोग शेयर कर लेंगे। तो कभी कभार ऐसा हो जाता है ना, आलस आ जाता है, मन नहीं करता कुछ भी बनाने का, तो ठीक है चलो झटपट से ये बन जाती है।
तो देख सकते हैं कितनी अच्छी मैगी बन के तैयार हो गई है। खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। मुझे सच कहूँ ना, इस तरह से वेजिटेबल डाल के, सब्जी डाल के मैगी बना बनाने से ना बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो कोई नहीं, दूसरे दिन मैं अपने लिए बना लूँगी। तो तो ये बन चुकी है बेटे की ब्रेकफास्ट। तो बेटे ने ब्रेकफास्ट वगैरह कर ली है और अभी मैं बना रही हूँ मैंगो चटनी, आ, क्योंकि जो खट्टे आम होते हैं ना वो रखे हुए दो दिन हो गए थे, थोड़ा सा ये पक गया है, तो आलस की वजह से मैं नहीं बना पा रही थी। आ, तो आज मैंने सोचा कि आज तो ज़्यादा कुछ बनाना है नहीं, तो आज मैं ये चटनी बना लेती हूँ, वरना ये बहुत ज़्यादा ही अगर पक जाएंगे ना तो बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो बिल्कुल सिंपल सी मैं बनाने वाली हूँ, बिल्कुल तीखा वगैरह, मतलब हरी सूखी लाल मिर्च डाल के मैं बनाती हूँ, वो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। लेकिन अगर बेटे ने नहीं खाया इसी वजह से ये सोच के मैंने नहीं बनाया, मतलब ग्रीन सॉरी सूखी लाल मिर्च वगैरह मैंने नहीं डाली है। तो बस पाँच फोड़न और को डाल दिया है सरसों तेल में और हल्का सा बस इसको फ्राई कर लूँगी पाँच छः मिनट के लिए। हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और पानी डाल के इसको बॉईल कर लूँगी। तो ये तो झटपट से बन जाती है। फिर भी मुझे इतना आलस आ रहा था इतना सा काम करने में ही, तो आ, ऐसे ही होता है। मतलब एक तो वेदर इतना ख़राब है ना, इस वेदर की वजह से ऐसे ही मूड मेरा ख़राब सा रहता है। और जब तक धूप ना निकल ना देख लूँ ना, मुझे ना एनर्जी आती ही नहीं है किसी काम में। तो अभी तो फ़िलहाल ऐसे ही वेदर चल रहा है, तो जैसा वेदर वैसा मेरा मूड, तो यही है। खाना तो बनाना ही पड़ेगा, तो बेसिक से सिंपल से खाना खाना भी बना के निपटा रही हूँ जल्दी जल्दी से। तो मैंने सोचा था कि आलस आ रहा है तो मैं एक बार मिक्सी में इस आम को एक बार घुमा देती हूँ, मतलब वो भी तो चटनी अच्छी लगती है, खट्टी वाली, लहसुन वगैरह हरी मिर्च वगैरह डाल के। तो बेटा अगर खाएगा तो इसी वजह से मैंने इस तरह का जो है बनाना प्रेफर किया, नहीं तो मैं वैसे ही मिक्सी में डाल के बनाती हूँ ज़्यादातर। तो मैंने देखा कि वो ये नहीं खा रहा है, मतलब बेटा तो अभी खाना अभी ऐसा सीखा नहीं है, ये चटनी वगैरह उसको उतना पसंद नहीं आया। तो खैर इसके बाद जब खट्टे आम वगैरह आएंगे ना, कच्चे आम, मैं खट्टे आम क्यों बोल रही हूँ सॉरी, कच्चे आम फिर से अगर आते हैं तो मैं उस तरह की चटनी बनाऊंगी, मिक्सी में घुमा के जैसे बनाते हैं, तो वो जल्दी भी बन जाती है और टेस्टी भी लगती है खाने में। तो ये तो फ्रिज में आराम से जो है चार पाँच दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, जब भी खाने का मूड होगा तो निकाल के खाया जा सकता है साइड डिश के तरह। तो ये देखिए पानी मैंने डाल दिया है। और आज मैं मूंग दाल बनाने वाली हूँ और थोड़ा सा सहजन का फली मेरे पास था ना, तो उसी को मैं दाल में डाल दूँगी, अलग से मैं कुछ नहीं बनाऊँगी क्योंकि दो चार ही डंडियाँ हैं, मतलब वो मैंने कट करके रखे हैं, बिल्कुल थोड़े से ही हैं। तो मूंग दाल के साथ वो बना लूँगी। और चीनी देखिए अभी मैंने डाल दिया है, फ्राई करते समय चीनी मैंने नहीं डाला था, लास्ट में मैं चीनी ऐड करती हूँ। तो और भी चीनी <laughs> की ज़रूरत थी, ये आम बहुत ज़्यादा ही खट्टे थे, मैंने टेस्ट नहीं किया था, जब खाने बैठी ना तो जैसे लग रहा है और भी चीनी की ज़रूरत होती। तो वही है, मैंने तो ज़बरदस्ती बनाया है इसको, मतलब बनाने का मेरा अभी कोई ऐसा मूड था नहीं, वो तो आम बर्बाद ना हो जाए इसी वजह से मुझे बनाना पड़ा। तो अभी ब्रेकफास्ट वगैरह हमारी भी हो चुकी है, तो अभी चाय चढ़ा दी है मैंने। तो बिना चाय पिए तो मुझे एनर्जी आती नहीं है, तो थोड़ा सा ही पीऊँगा, मतलब हाफ़ कप के करीब ही, उससे भी कम मैं बनाऊँगी अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए। और आप लोगों की तरफ वेदर कैसा जा रहा है ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। आप लोगों का मूड कैसा रह रहा है, कैसे आप आप लोग मूड को ठीक करते हो, मतलब इस तरह का वेदर में। आ, किन किन के छोटे बच्चे हैं, कैसे मैनेज करते हो सब कुछ, वो ज़रूर से कमेंट करके मुझे बताइएगा। और ख़ास करके अगर बच्चे की तबीयत वगैरह ठीक ना हो, कैसे अपने मूड को ठीक किया जाए, तो वो सारी चीज़ें ज़रूर से शेयर कीजिएगा मेरे साथ। तो सर्दी ज़ुकाम फीवर वगैरह बिल्कुल भी मुझे पसंद नहीं, किस किसी को भी I think ये पसंद नहीं है, लेकिन ये सब चीज़ें पीछा ही नहीं छोड़ती हैं। जैसे ही थोड़ा सा वेदर में चेंज हुआ कि नहीं कि तबीयत ख़राब वगैरह स्टार्ट हो जाती है। तो खैर वो सब सारी बातें मैं करके आपको बोर नहीं करने वाली हूँ। तो ये देखिए अभी थोड़ा सा इसमें दूध दूध मैंने डाल दिया, ज़्यादा दूध की चाय भी नहीं बना रही हूँ फ़िलहाल में।
और फ्रिज में और भी वेजिटेबल थे, जैसे भिंडी वगैरह थी, तो वो तो मैंने बना ही दिया है बेटे के लिए, तो वो तो मैंने क्लिप शेयर नहीं किया आपके साथ, आ, क्योंकि वो तो मैंने मैं कैसे बनाती हूँ भिंडी फ्राई वो तो आपको दिखा ही चुकी हूँ मैं। इसी वजह से एक ही वीडियो बार बार क्या दिखाऊँ, इसी वजह से मैंने वो क्लिप ऐड नहीं करी है। बस मूंग दाल के साथ जो मैं बनाऊंगी अभी सहजन की फली, वो भी बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाऊंगी। तो पहली बार ही ट्राई कर रही हूँ, I hope कि अच्छा ही लगेगा। ले जब हम लोग खाना खाने बैठे थे तो वो मूंग दाल के साथ जो सब्ज़ी वगैरह डाल के मैंने बनाई थी वो भी अच्छी ही बनी थी, सिंपल सी थी, अच्छी थी। मुझे लगा कि चीनी की ज़रूरत और पड़ेगी, मैं ना ऐसे टेस्ट नहीं कर रही थी, लेकिन खुशबू से मुझे लग रहा था जैसे कि खट्टे खट्टा सा एक स्मेल आ रहा है, तो मैंने और भी चीनी इसमें ऐड कर दिया। और भी ज़रूरत थी ऐड करने की, लेकिन फिर मैंने सोचा कि अभी तो मैंने बना ही दिया है, अब बस इसी में एडजस्ट कर लेते हैं, अब क्या मैं अलग से इसमें चीनी वगैरह डालूँ। वैसे तो मैंने सोचा था कि गुड़ का बनाऊँ, गुड़ भी था मेरे पास अवेलेबल, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, वेदर का कोई ठीक नहीं है, अगर अचानक से गर्मियाँ हो गई शुरू तो फिर गुड़ की बनाऊँगी तो वो भी गर्म करेगा, इसी वजह से मैंने चीनी ही डाल दी। लेकिन चीनी ना बहुत ज़्यादा ही लग जाती है सारी चटनी वगैरह बनाने में। तो अभी चाय इंजॉय करूँगी और थो, थोड़ा सा सोफ़ा का ये चादर था उसको थोड़ा सा ठीक करूँगी। वैसे तो सारा दिन मैं इसे ठीक करती रहती हूँ कि बेटा कभी इसको ठीक रहने नहीं देता है, तो हर हमेशा मेरा ऐसे ही हाथ चलता ही रहता है, ठीक ठाक करती रहती हूँ। अगर छोड़ दूँ ना तो घर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा देखने में, आ, क्योंकि बेटा ना कोई भी सामान अपने ढंग से अभी एक जगह नहीं रखता, आ, बहुत ही रेयर रखता है वो। जब मैं गुस्सा करती हूँ या फिर देखता है कि मम्मा सच में गुस्सा कर रही है, तब वो ना सही ठिकाने पे सारी चीज़ें रख देता है। और नहीं तो अगर देखता है कि मतलब मम्मा गुस्सा नहीं कर रही है, ठीक है, तो फिर वो भी ना बिल्कुल ट्रैक पे नहीं आता है। तो कभी-कभी उसको दिखाने के लिए भी मैं गुस्सा कर लेती हूँ, गुस्सा आता नहीं है लेकिन उसको दिखाने के लिए गुस्सा मैं कर लेती हूँ, ताकि वो सारी चीज़ें अपनी जगह पे खुद से रखे। तो ये देखिए अभी विंडो के पास खड़ी होके मैं नेचर को भी देख रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे बालकनी के सामने बहुत सारे गार्डन ट्रीज़ वगैरह हैं, तो उसी को देख के थोड़ा सा मन मेरा ठीक हो जाता है। ये देखिए वो बाज़ार गया, मार्केट से होके आया है, तो बस अच्छा लगता है उसको बाइक से ऐसे जाना आना। लेकिन ठीक नहीं था उसको भेजना, क्योंकि बाइक से ना हवा लग जाती है बच्चों को, चाहे जितना ही धीमे बाइक चलाया जाए कान में हवा तो लगती ही है। तो कैप नहीं पहनता वो बिल्कुल भी, इसी वजह से मुझे बहुत गुस्सा आता है उसके ऊपर। तबीयत तो ठीक थी नहीं, ऊपर से उस, उस वो बाइक से भी गया तो उसको हवा लग गई शायद, उसी वजह से उसके कान में उस उसके बाद दिन से जो है ना प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो गई। तो खैर उसको रखते हैं अभी साइड में वो सारी बातें। अभी मूंग दाल को मैंने अच्छे से धो के कढ़ाई में डाल दिया है, इसको अच्छा सा स्टर फ्राई कर लूँगी। अच्छा, सहजन की जो डंडी है इसको मैंने फ्राई नहीं किया है, इसको कच्चा ही मैं दाल में जो है डालने वाली हूँ। तो अच्छा ही लग रहा था खाने में, और थी भी मेरे पास चार पांच ही, मतलब ज़्यादा नहीं थी। तो हल्का सा ये दाल जो है भून चुका है, ज़्यादा इसको लाल करने की ज़रूरत है नहीं, नहीं तो फिर गलने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। प्रेशर कुकर में डालने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि ये दाल बहुत ही जल्दी गल जाती है। लो मीडियम फ्लेम पे इसको करके रख दूँगी और दस मिनट में ही ये जो है ना गल के तैयार हो जाएगी। फिर इसमें जो है ना मैं सिंपल सा तड़का लगा दूँगी, जीरा, एक सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च तो मैं इसी में डाल दूँगी, और नमक और हल्दी। बस सिंपल सी ये दाल बन के हो जाएगी तैयार। तो पानी उसी अकॉर्डिंग डालूँगी जिसमें ये दाल भी कुक हो जाए अच्छे से और ज़्यादा गाढ़ा भी ना रहे और ना ही ज़्यादा पतला। तो मेरे पास गाजर वगैरह अवेलेबल नहीं थी, वरना मैं वो भी डाल देती। और हाँ, इसके बाद ना मैं बनाऊंगी mix rice, mix fried rice आप बोल सकते हो। मतलब गाजर कैप्सिकम को अच्छे से ग्रेट कर लूँगी, प्याज लहसुन को अच्छे से ग्रेट कर लूँगी और दाल जैसी ही बन जाएगी इसमें तड़का लगा दूँगी। फिर मैं जो है वो वेज राइस बना लूँगी। तो अभी ऐसे ही सिंपल सिंपल सा रेसिपी बन रहा है, क्योंकि मेरे पास वैसे सब्जियां भी ऐसी है ना कि आ, क्या बनाया जाए क्या बनाया जाए, थोड़ी थोड़ी करके सब कुछ है।
तो मेरे पास ना पम्पकिन अभी अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं क्या करती ना, पांच सब्जियां मिला के जो बनाया जाता है वो भी बना सकती थी, लेकिन पम्पकिन नहीं है ना, इसलिए मैं नहीं बनाऊंगी उसको, क्योंकि बिना पम्पकिन के वो पांच तरह की सब्जियां मिला के बनाओ तो मज़ा नहीं आता है, थोड़ा सा मिठास की ज़रूरत होती है। तो ये देखिए बॉयल आ चुका है। अब इसमें से जो भी जो है ना ये वाइट वाइट सा निकलता है दाल से, इसको मैं निकाल के फेंक रही हूँ क्योंकि ये दाल में अच्छा नहीं लगता है। तो इसको लो मीडियम फ्लेम पे रख के मैं इधर सब्जियाँ वगैरह जो है चॉप कर लूँगी, मतलब चॉपर में ही चॉप करूँगी, हाथ से कुछ नहीं काटूँगी मैं। तो कैप्सिकम भी ना बहुत दिन हो गए थे तो मुझे ख़त्म करना था, तो उसकी तो कोई सब्ज़ी मैं नहीं बना बनाऊँगी, इसी वजह से गाजर भी सूख रहे थे, इसी वजह से दाल में नहीं डाला। मैंने सोचा कि इस अच्छा ऑप्शन है, मैं राइस के साथ ही उसको बना लेती हूँ। तो वो राइस ऐसे ही खाने में अच्छा लगता है। और थोड़ा सा वाइट राइस मैं रख दूँगी, और जिसको दाल राइस खानी होगी वो खा लेगा। और वैसे भी मेरे घर में राइस उतना नहीं खाया जाता, मतलब सुबह को भी ब्रेकफास्ट में रोटी, रात को भी रोटी, थोड़ा बहुत वही दोपहर को ही चावल वगैरह। रात को मैं नहीं के बराबर चावल रखती हूँ या फिर बनाती हूँ नहीं के बराबर, रात को रोटी ही बनती है। तो अभी वेदर भी ठंडा सा है, इसी वजह से अच्छा भी नहीं लगता दो टाइम चावल खाने में। तो ये देखिए अभी दाल बन चुकी है, बस इसमें तड़का लगाने की देरी है। सरसों का तेल तो डल ही गया है, बस जीरा और सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा ना बारीक कट करके मैं लहसुन भी डालूँगी, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। धनिया पत्ता हो ना तो ज़रूर से आप डालना इसमें। मेरे पास धनिया पत्ता थोड़े से थे जो कि मैं फ्राइड राइस में यूज़ करूँगी, इसमें नहीं डालूँगी इसी वजह से। और ये गैस के जो बर्नर वगैरह आप देख रहे हो ना, ये एक्चुअली गंदा नहीं है, देखने में ऐसा लग रहा है। पता नहीं मेरे हस्बैंड ने क्या चीज़ से इसको साफ़ किया था ना कि ये ब्लैक ब्लैक सा हो गया है पूरा। ये कलर इसका जाता ही नहीं है, जितना भी इसको साफ़ कर लो, घिस लो, तो वो गोल्डन कलर से सीधा ब्लैक कलर पे आ गया है। तो ये बिल्कुल भी ये गंदा नहीं है, इसको मैं रेगुलर मतलब वॉश करती हूँ, लेकिन यही है कि कलर इसका जो है बिल्कुल ख़राब सा हो गया है, इसी वजह से ऐसा दिख रहा है कैमरे में। तो अभी देखिए दाल में तड़का लग चुका है, नमक भी डाल दिया अभी मैंने। शुरुआत में मैंने नमक नहीं डाला था, बहुत कोई इसमें चीनी का इस्तेमाल करते, लेकिन मैं नहीं चीनी इस्तेमाल कर रही हूँ, मैं ऐसे ही इसको बना रही हूँ। और जीरा का तड़का के साथ ही ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। बहुत कोई कालो जीरे का यूज़ इस्तेमाल करते हैं, यानी मंगरेला कालो जीरे जिसको बोलते हैं बंगाली में, लेकिन वो ना मसूर दाल के साथ अच्छी लगती है। मैंने पर्सनली टेस्ट किया है तभी मैं बता बता रही हूँ आपको। अच्छा, ये ना अभी रिफाइंड ऑयल में मैंने अभी बनानी है ये राइस, वेज राइस। सरसों तेल में अच्छी नहीं लगेगी।
तो सारी सब्जियां वगैरह चॉप हो गई थी मेरी, दाल बनाते बनाते ही मैंने कर लिया था ये सारी चीज़। तो सबसे पहले तो जीरा डालूँगी और फिर ये देखिए प्याज और लहसुन को एक ही साथ बारीक जो है चॉप कर लिया था। बहुत ही फटाफट से बन जाती है रेसिपी, दस मिनट में भी नहीं लगता, क्योंकि राइस तो कुक है ही, बस सब्जियां जो हैं वो पकने में थोड़ा जो समय लग, लगता है। कैप्सिकम और गाजर तो पाँच से आठ मिनट में ही स्टर फ्राई करेंगे तो आराम से जो है ना पक जाती है। और प्याज लहसुन को ज़्यादा जो है भूनने की ज़रूरत भी नहीं है, बस हल्का सा जो बादामी रंग आता है बस उस रंग के आने तक का वेट करेंगे। और चॉपर में चॉप करने से क्या होता है, एक दो लहसुन की कलियाँ ना ऐसे रह जाती है, मतलब पूरी तरह से चॉप नहीं होता। अगर कम होना क्वांटिटी में तो ऐसे ही होता है। तो थोड़ा सा हाई फ्लेम थोड़ा सा लो फ्लेम करके मैं इसको पका रही हूँ। तो बेटे को भी अभी फ्रूट वगैरह कट करके दे दिया है। अभी साढ़े ग्यारह बजे का टाइम हो चला है, तो सुबह को ही फ्रूट वगैरह दे देती हूँ, नहीं तो फिर उसको ठंड लग जाएगी इसी वजह से। तो अभी कार्टून वगैरह ही देख रहा है। स्कूल तो छुट्टियां हैं अभी, होली के बाद ही जो है न्यू स्कूल में एडमिशन वगैरह ये सब जो है स्टार्ट होगी, अभी तो छुट्टियां ही चल रही हैं। तो आपसे बात करती करते देखिए प्याज वगैरह भून चुके हैं और कैप्सिकम और गाजर को भी बस हल्का सा ही फ्राई करूँगी। आ, कभी हाई कभी मीडियम फ्लेम पे ऐसे करके एडजस्ट करके मैं इसको बना रही हूँ। लो फ्लेम पे रख के मैं इधर उधर थोड़ा सा जो भी काम रहता है वो लो फ्लेम पे रख के देखती रहती हूँ और बीच बीच में ये कुकिंग भी देखती रहती हूँ। तो इससे साथ साथ ना आप आ, मतलब कुछ और काम भी देख सकते हो आराम से। तो ये देखिए राइस ना थोड़ा ठंडा होने के लिए प्लेट में मैं इसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ, थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए क्योंकि बहुत ज़्यादा ही गर्म है, क्योंकि अभी तुरंत ही बनाई हुई है राइस। तो इसमें आप अपने मनपसंद के कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकते हो, जैसे बीन्स हो गया और कैप्सिकम तो मैंने डाली ही है, गाजर हो गए और स्प्रिंग अनियन वगैरह, वो सब जो भी अवेलेबल हैं आपके पास, जो भी आपको पसंद है वो सब कुछ आप इसमें डाल सकते हो। बस नमक और गरम मसाला डाल दूँगी और धनिया पत्ता थोड़ा सा तो मैंने चॉप करके रखा हुआ है, बचा के रखा था मैंने, इस पर डालूँगी बोलकर।
तो सोचा था ऑमलेट भी बना लूँ, लेकिन फिर मूड नहीं हुआ, अच्छा भी नहीं लगे, बेटा को भी नहीं खाना खानी थी, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा था, कुछ खाने पीने का मन नहीं हो रहा था, इसी वजह से रख दिया। मतलब ऑनियन वगैरह चॉप करके भी रखे थे आ, कि ऑमलेट में डालूंगी बोल के, लेकिन फिर बनाने का मन ही नहीं किया, खाने का भी मूड नहीं था। तो सिंपल सा जो बना है इतना ही काफ़ी है हमारे लिए। तो आजकल ना खाने पीने का भी मूड नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों, ऐसे वेदर की वजह से कि क्या अच्छा नहीं लग रहा है कुछ भी। आ, भूख लगती है, वही थोड़ा बहुत भूख लगती है तो खाना ही पड़ेगा, लेकिन वैसा कोई खाने का इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा है अंदर से। बस ये जो है राइस बन के हो गई है तैयार, हमारा लंच हो गया है कंप्लीट आज का। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, love you all, tata and take care.